दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार में बिजली उपभोक्ताओं का कटेगा कनेक्शन, घर घर कार्रवाई करेगा विभाग। जी हां, बिहार में बिजली विभाग ने उपभोक्ताओं पर कार्रवाई करने के लिए कमर कस ली है। इससे पहले विभाग ने इन उपभोक्ताओं की लिस्ट भी तैयार कर ली है। लिस्ट के हिसाब से टीम उपभोक्ताओं के घर घर जाकर कार्रवाई करेगी। दरअसल बिजली बिल भुगतान नहीं करने वालों के खिलाफ कंपनी विशेष अभियान चलाएगी। इसके लिए राज्य भर में एक विशेष टीम गठित की गई है। प्रमंडलवार गठित इस टीम के सदस्य बकायेदारों के घर जा जाकर बिजली बिल भुगतान करने का अनुरोध करेगी। इसके बावजूद अगर लोगों ने बिल जमा नहीं किए तो कनेक्शन काटने के साथ ही अन्य कार्रवाई की जाएगी। बड़ी खबर, कोरोना और बाढ़ के कारण सेना भर्ती की परीक्षा रद्द, नई तारीखों का जल्द होगा ऐलान। जी हां, बिहार में कोरोना का कहर अभी कम होना शुरू ही हुआ था और बाढ़ ने लोगों की समस्या बढ़ा दी है। कोरोना और बाढ़ को देखते हुए सेना भर्ती रैली में सफल प्रतिभागियों की 25 जुलाई और 29 अगस्त को होने वाली परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। सेना भर्ती कार्यालय की ओर से फरवरी 2021 में मुजफ्फरपुर के चक्कर मैदान में सेना भर्ती रैली आयोजित की गई थी। सफल प्रतिभागियों की लिखित परीक्षा, इन परीक्षाओं को फिलहाल रद्द परीक्षा 25 जुलाई एवं 29 अगस्त को होनी थी। 25 जुलाई को soldier tradesman, soldier technical, soldier clerk एवं नर्सिंग असिस्टेंट और 29 अगस्त को सोल्जर जीडी की परीक्षा होनी थी। बड़ी खबर, पटना को 50 और सीएनजी बसों की मिली सौगात, जीपीएस व सीसीटीवी से रहेगी लैस, जानिए रूट और किराया। जी हां, राजधानी पटना में प्रदूषण में कमी लाने के लिए सीएनजी बसें दौड़ेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार सुबह संवाद भवन से 50 सीएनजी बसों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। नई सीएनजी बसों को मिलाकर 70 सीएनजी बसें राजधानी में अलग अलग रूटों पर चलेगी। इसमें पुरानी 20 सीएनजी बसें शामिल है। आपको बता दें कि सीएनजी व इलेक्ट्रिक बसों के चलने से प्रदूषण में कमी आएगी। सभी CNG bus GPS, CCTV, panic button आदि आधुनिक सेवाओं से लैस है। यात्रियों को मार्गों की जानकारी के लिए बस के अंदर व बाहर कुल चार डिस्प्ले बोर्ड लगे हैं। बसों के अंदर मोबाइल चार्ज करने की भी व्यवस्था है। इसमें अगर किराए की बात करें तो बिस्कोमान भवन के लिए पाँच रुपये, डाक बंगला चौराहा के लिए पाँच रुपये, दूरदर्शन के लिए पाँच रुपये, पटना जंक्शन के लिए पाँच रुपये, जीपीओ गोलंबर के लिए पाँच रुपये, आर ब्लॉक के लिए छः रुपये, आयकर गोलंबर के लिए सात रुपये, पटना वीमेंस कॉलेज के लिए सात रुपये, सचिवालय के लिए आठ रुपये, चिड़ियाघर के लिए नौ रुपये, शेखपुरा मोड़ के लिए दस रुपये, आईजीएमएस के लिए ग्यारह रुपये, जगदेव पथ के लिए चौदह रुपये, गोला रोड पंद्रह रुपये, सगुना मोड़ सोलह रुपये, दानापुर बस स्टैंड के लिए बीस रुपये, दानापुर रेलवे स्टेशन के लिए बीस रुपये, शिवाला के लिए छब्बीस रुपये, वाटर पार्क के लिए बत्तीस रुपये, बिहाटा के लिए बयालीस रुपये, बिहाटा आईआईटी के लिए छियालीस रुपये और चंदमारी रोड के लिए सात रुपये निर्धारित किए गए हैं। बड़ी खबर, बिहार में हर घर नल का जल योजना के तहत लोगों को दी जाएगी पानी की जांच की रिपोर्ट। जी हां, राज्य भर में छप्पन हजार वार्डों में मुख्यमंत्री हर घर नल का जल योजना के तहत पूर्ण की गई सभी योजनाओं में पानी के नमूने की जांच पीएचडी ने प्रोटोकॉल के अनुसार प्रत्येक माह कर रही है। साथ ही पानी की जांच रिपोर्ट को पंप ऑपरेटर के पास रखे रजिस्टर में लिखा जाता है, लेकिन पीएचडी ने अब निर्णय लिया है कि लाभुकों को भी पानी की जांच रिपोर्ट से अवगत कराया जाए, ताकि जिस पानी को वह पी रहे हैं वह पानी कितना शुद्ध है इसको लेकर उनके मन में कोई शंका नहीं रहे और विभाग भी लाभुकों को रिपोर्ट देने के बहाने योजना संबंधित फीडबैक भी उनसे हर माह ले सके। बड़ी खबर, बिहार में अब अनाथ बच्चों को खोजेगी सेविका, हर बच्चे पर दिए जाएंगे पचास रुपये। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दिशा निर्देश पर कोरोना महामारी में अनाथ हुए 18 साल तक के बच्चों को बाल सहायता योजना से जोड़ा जा रहा है। योजना के तहत सभी अनाथ बच्चों को प्रति माह पंद्रह सौ रुपये दिया जाएगा और अनुदान के माध्यम से सामाजिक सुरक्षा प्रदान किया जाएगा। इसको लेकर समाज कल्याण विभाग ने एक गाइडलाइन जारी की है, जिसके मुताबिक अब आंगनबाड़ी सेविका भी इस योजना से जोड़ा गया है और जो सेविका ऐसे अनाथ बच्चों की खोज करेगी उसे प्रोत्साहन राशि के रूप में प्रति बच्चा पचास रुपया देने का प्रावधान किया गया है, ताकि कोई अनाथ बच्चा छूटे नहीं। बड़ी खबर, पूर्णिया में मेडिकल कॉलेज को मिली मंजूरी, बना बिहार का ग्यारहवां सरकारी मेडिकल कॉलेज। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में राज्य कैबिनेट की हुई बैठक में पूर्णिया में एक नए मेडिकल कॉलेज अस्पताल के निर्माण की मंजूरी दे दी गई है। पूर्णिया के जिला अस्पताल को ही मेडिकल कॉलेज अस्पताल के रूप में विकसित किया जाएगा। मेडिकल कॉलेज के लिए सभी शैक्षणिक व गैर शैक्षणिक पदों के अलावा सभी आधारभूत संरचना और संसाधन उपलब्ध कराने पर सहमति दी गई है। आपको बता दें कि यह राज्य का ग्यारहवां सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल होगा। वहां पर एमबीबीएस की 100 सीटों पर नामांकन होगा। साथ ही इलाज के लिए कम से कम 500 बेड की सुविधा होगी। इसके साथ ही राज्य के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस की सीट बढ़कर 1390 हो जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में रिटायर्ड कर्मचारियों को भी मिलेगी नौकरी, सरकार ने लिया बड़ा फैसला। जी हां, बिहार सरकार नौकरी से रिटायर हुए लोगों के लिए एक बार फिर नौकरी का मौका लेकर आई है। यह मौका 1 अप्रैल 2020 से जुलाई 2021 के बीच रिटायर हुए कर्मियों के लिए होगा। सामान्य प्रशासन विभाग ने इस आशय पर संकल्प जारी किया है। बिहार सरकार ने तय किया है कि रिटायर कर चुके राजपत्रित और अराजपत्रित कर्मियों की सेवा भी अगले एक साल के लिए संविदा पर ली जाएगी।
संविदा पर नियोजन उसी पद के विरुद्ध किया जाएगा जिस पद से संबंधित सरकारी सेवक रिटायर हुए हैं। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी संकल्प में कहा गया है कि अप्रैल 2020 के बाद बड़ी संख्या में राजपत्रित और अराजपत्रित कर्मी रिटायर हुए हैं। इन सभी को यह मौका दिया जाएगा। बड़ी खबर, आईसीएसई बोर्ड ने घोषित किया दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट। पटना जोन में निशिता, सोमया व तनिषा ने मारी बाजी। जी हां, आईसीएसई बोर्ड ने दसवीं एवं बारहवीं का रिजल्ट शनिवार को जारी कर दिया। आईसीएसई की परीक्षा में पटना जोन से दसवीं की परीक्षा में 18 स्कूल के 3000 एवं बारहवीं में सात स्कूल के 750 विद्यार्थियों ने हिस्सा लिया था। बारहवीं की परीक्षा में राजधानी के संत जोसेफ कॉन्वेंट की छात्राओं का प्रदर्शन काफी बेहतर रहा। स्कूल की विज्ञान की छात्रा निशिता निधि निन्यानवे दशमलव पचहत्तर फीसदी अंक लाकर अपनी प्रतिभा का परिचय दिया। उसी स्कूल की वाणिज्यिक की छात्रा सौम्या ने निन्यानवे दशमलव पच्चीस फीसदी अंक प्राप्त किया है। संत जोसेफ कॉन्वेंट की कला संकाय की छात्रा तनिषा विक्टर ने अंठानवे दशमलव पचहत्तर फीसदी अंक प्राप्त किया है। बिहार में फिर से एक्टिव होगा मानसून, 26 और 27 जुलाई को भारी बारिश का अलर्ट। जी हां, मौसम विभाग ने अगले दो दिनों के लिए अलर्ट जारी कर दिया है। बंगाल की खाड़ी क्षेत्र की ओर से कम दबाव का क्षेत्र विकसित हो रहा है। साथ ही 25 जुलाई के आसपास मानसून ट्रफ के बिहार की ओर शिफ्ट करने के आसार है। इन मौसम प्रभावी से दो दिन राज्य भर में बारिश और वज्रपात की स्थिति बन रही है। मौसम विज्ञान केंद्र का कहना है कि 26 और 27 जुलाई को सुबह में झमाझम बारिश के साथ आकाशीय बिजली गिरने की आशंका है। इन दो दिनों में राज्य भर के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। दो जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। गया और बक्सर में 27 जुलाई को भारी बारिश के आसार है। बड़ी खबर, टोक्यो ओलंपिक में भारत को पहला मेडल, वेट लिफ्टिंग में मीराबाई चानू ने सिल्वर जीत रचा इतिहास। जी हां, भारत के स्टार महिला वेट लिफ्टर मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में देश को पहला मेडल दिला दिया है। आपको बता दें कि मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक में वेट लिफ्टिंग में पदक का भारत का 21 साल का इंतजार खत्म किया और रजत पदक जीतकर देश का खाता भी खोला है। उन्होंने महिलाओं के उनचास किलोग्राम वर्ग में क्लीन एंड जर्क में सिल्वर मेडल अपने नाम किया। चीन के हाओ जियो ने गोल्ड मेडल पर कब्जा जमाया। साथ ही आपको बता दें कि भारतीय वेट लिफ्टर मीराबाई चानू ने फाइनल प्रयास में 117 किलो का वजन उठाया और उन्हें सिल्वर से संतोष करना पड़ा। जातिगत जनगणना के पक्ष में फिर सीएम नीतीश ने की आवाज बुलंद, बोले एससी एसटी के साथ ओबीसी भी गिने सरकार। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि एक बार फिर निश्चित रूप से जातिगत जनगणना देश में होनी चाहिए। इसमें एससी एसटी के अलावा भी अन्य कमजोर वर्ग है, उनकी वास्तविक संख्या की जानकारी होगी और सभी के विकास के कार्यक्रम बनाने में सहायता मिलेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि एक बार फिर आग्रह करेंगे कि जातिगत जनगणना कराई जाए। मुख्यमंत्री सीएनजी बसों को रवाना करने के बाद मीडिया से बात कर रहे थे। सीएम नीतीश ने ट्वीट करके लिखा कि हम लोगों का मानना है कि जाति आधारित जनगणना होनी चाहिए, जिसमें सरकार को एससी एसटी के साथ ओबीसी की भी जनगणना करानी चाहिए।
बड़ी खबर, अगले महीने पूरी तरह से खुल जाएगा बिहार का बाजार, जानिए व्यापारियों से क्या बोले डिप्टी सीएम। जी हां, उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि अगस्त माह से पूरी तरह से बाजार खुल जाएगा। इस दौरान नियमित रूप से दुकानें खुलने लगेगी और जो भी अलग अलग ट्रेड के हिसाब से अलग दिन खुल रही है इसे रोजाना कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि सूबे का विकास वहां की व्यवसाय पर ही निर्भर होता है। साथ ही उन्होंने व्यापारियों के साथ हो रही लूट की वारदातों के बाबत कहा कि अगर आप लोग कारोबार का बड़ा रकम लेकर प्रतिष्ठान से बैंक को निकलते हैं तो इसकी सूचना मुकामी पुलिस को दे दे ताकि पुलिस बल मुहैया कराकर आपकी जान माल की सुरक्षा किया जा सके। बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर हाट बाजार में ढोल पीटकर वोटर लिस्ट में संशोधन की दी जाएगी जानकारी, आयोग का निर्देश जारी। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर मतदाता सूची में संशोधन की जानकारी हाट बाजार में ढोल पीटकर आम लोगों को दी जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर विकास एवं आवास विभाग द्वारा अधिसूचित नगर निकाय के फलस्वरूप मतदाता सूची में संशोधन को लेकर निर्देश जारी किया है। इसमें सभी जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिला अधिकारी को मतदाता सूची के संशोधन का प्रचार प्रसार करने को कहा गया है। आयोग के सचिव योगेंद्र राम ने निर्देश दिया है कि नगर निकाय क्षेत्र में आ गए वैसे मतदाताओं जो अब पंचायत क्षेत्र के मतदाता नहीं रहे, उनको पंचायत क्षेत्र से नियमानुसार अलग करते हुए उन क्षेत्रों में व्यापक प्रचार की व्यवस्था की जाए। जिन जगहों पर साप्ताहिक हाट बाजार लगते हो वहां ढोल पीटकर मतदाता सूची में संशोधन संबंधी सूचनाओं का प्रचार कराया जाए। चिराग पासवान का बड़ा बयान, बिहार में मध्य अवधि चुनाव होगा, नीतीश के घर में लग चुकी है आग, मेरी झोपड़ी जलाने का भुगतेंगे खामियाजा। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी में घमासान छिड़ने के बाद पहले दबे अपने संसदीय क्षेत्र जमुई पहुंचे चिराग पासवान ने कहा कि जिन लोगों ने उनकी झोपड़ी में आग लगाने की कोशिश की है उनके घर में भी आग लग चुकी है। चिराग पासवान ने कहा कि बिहार मध्य अवधि चुनाव की ओर बढ़ रहा है, नीतीश कुमार की कुर्सी डंवाडोल है और सरकार में शामिल दलों का अंतर कलर बढ़ता जा रहा है। चिराग पासवान ने कहा कि दूसरों के घरों में आग लगाने वाले अपने घर को नहीं देखा है। जिस तरह से लोजपा को बर्बाद करने की कोशिश की गई है उसके साजिश रचने वालों का खामियाजा भुगतना पड़ेगा। चिराग पासवान ने दावा किया है कि जेडीयू के अंदर घमासान मचा हुआ है, जेडीयू में जल्द ही टूट होने जा रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी चुनाव के लिए तैयार है, लेकिन चुनाव में किस दल से गठबंधन होगा या फिर वे अकेले चुनाव लड़ेंगे, इसका फैसला सही समय पर किया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, बिहार से हटेगा दंगा शब्द, नीतीश सरकार गृह मंत्रालय से करेगी सिफारिश। जी हां, बिहार से दंगा शब्द अब हटेगा। पुलिस दंगा जैसे विषय को दूसरे रूप में नामांकित करने के लिए केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय को पत्र भेजेगी। बिहार पुलिस के इस प्रस्ताव को गृह विभाग ने अपनी सहमति दे दी है। पिछले दिनों गृह विभाग की समीक्षा बैठक में अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद ने पुलिस और गृह विभाग से संबंधित कई बिंदुओं पर भी दिशा निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि पाँच या उससे अधिक व्यक्ति हरवे हथियार से लैस होकर मारपीट करते हैं तो यह दंगा की श्रेणी में आता है। यह सार्वजनिक जगहों पर हो या निजी स्थान पर, दोनों ही सूरत में दंगा कहलाता है। इसमें आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास लगता है। भले ही यह छोटे समूह में मारपीट का ही मामला क्यों ना हो, पर दंगा शब्द के चलते यह भारी भरकम लगता है। लोग दंगा को सांप्रदायिक हिंसा भी समझ लेते हैं। शायद यही वजह है कि दंगा को दूसरे रूप में नामांकन करने की पुलिस मुख्यालय ने यह प्रस्ताव दिया है। आज के लिए आपका सवाल, आपके अनुसार कृषि के क्षेत्र में सुधार लाने के लिए बिहार सरकार को क्या कदम उठाना चाहिए? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।